नमस्कार दोस्तों देवाई सीरीज जो हम लोग कर रहे हैं आज उसका ठारवा दिन आ गया है मोस्ट इंपोर्टन पचास हमसी की यह सीरीज है जीस के सारे टॉपिक भी हर पीस है इसके यह कवर करती है तो बिना किसी देरी के बिना अपना समय बरबात करें इसको शुरू करत सकते हैं ठीक है चले मोस्ट एक्सप्रेक्टेट कोशन मिलते हैं आपको पेट कुज में चले शुरू करते हैं पहला कोशन के रहे हैं निम्रिकित में से कौन अविकल्प सही सुमेलित नहीं है यह बताना है विच्व फॉलूइंग ऑप्शन इस नौट करक्ली मैच अचारों का प्रत्यच आदान प्रदान करने में सहायक उपकरण। टूल हेलफुल इंडिरेक्ट एक्सजेंज ऑफ न्यू बिट्वीन न्यूस बिट्वीन टू कंट्रीज यह भी सही है टेली प्रिंटर दूरस्त टेली ग्राफिक संदेशों को स्वयम ग्रहन करके टंकड करने वाला यांद टैली प्रिंटर टाइप राइटर ication टैलिग्राफिक मैसज बाइट्स़ ही जस्ता एवं मुदरन करने वाला उपकरणैं कौन दिवाइस वार प्रिंटिंग औन जिंक यह होता है आपका कौन यह होता है आपका वेंडी ग्राफ जेनरेटर नहीं इसका हो जाएगा जिंको ग्राफ क्या होता है जिंको ग्राफ जिंको ग्राफ जिंको ग्राफ बोलते हैं जो जस्ता पर मुद्राण करता है उपकरण डिवाइस प्रिंटिंग वह होता है जिंको ग्राफ जिंक को ग्राफ टीक है क्योंकि वेंडी ग्राफ जो होता है यह उच्छ विभुहांतर पैदा करता है मतलब हाइप पोटेंशल डिफ्रेंस पैदा करता है ठीक है उच्छ क्या पैदा करता है यह इसका डी ऑप्चन गलत था दूसरे पर आ जाते हैं भारत कुलिंग एक्षन भारत क चैन करना के इसे समंदिन क्यों पर गलत क चाहिए करना आई सीएपी जो है इंडियन कूलिंग एक्टेंग प्लाज कह यह बताना है इंडियन कूलिंग एकशन प्लाज। क시면 2020 में लुण्ज किया गया क्योंकि इने कूल् eco forsk जोन डिवश्वाज सॉना सितंबर की मैं पी गता ठीक है भारत ऐसा दस्तावेज विख्जित करने वाला दुनिया का पहला देश बन गया है दुनिया का पहला देश इसके तहट वर्जव 2027 तक सीतलन मांग को 20-25 पृतिशत और प्रसीतन मांग को 25-30 पृतिशत कम करना इस योजना का लच्छे ठीक है यह आपको याद रखना है इंपोर्टेंट है यह काफी ठीक है तीसरे पर आते हैं गंगा एक्शन प्लान पर बेस सवाल है यह गंगा एक्शन प्लान से समंदित निमलिखित कतनों पर विचार करें और गलत कतन का चैन करें यह पहली न प्लानी की गुडवत्ता में सुधार करना था और इसका उद्देश विशाक्त एवं अध्योगिक रशानिक कच्रे को नदी में प्रवेश करने से रोगना था इट वस्ट रिवर एक्शन प्लान विच वस ब्रॉट आउट बाट बाट मिनिस्ट्री आफ इन्वार्मेंट इस परपस वाज रिलेटेब्ट वाटर इंट्रसरप्शन और इस परपस वाज तो प्रवेट प्रवेंट टॉक्सिक और इंडूटियल क्यमिकल वेस्ट वेस्ट फ्रों एंट्रिंग दी रिवार तो इसमें से यह तीनों टुठी गई है उननिसों पिंचानवे में निसों पिच्च्यासी में आया तहा यह गलत हो जाएगा बस ठीक है यह कवा आया तो निस्व पिच्च्यासी में चोथे देखते हैं राश्ट्री नदी गंगा बेसिन प्राधिकरहर चे संबंदित निम्लिकित कत्रों पर विचार करें असत्य कत्रन का चैन करना है ठीक है कौन सा गल सफाई अभियान को यह सुनश्चित करने के लिए प्रारम किया गया था कि वर्ष 2030 तक कोई भी अनुपचारित नगरपाली का सीविज या अद्योगिक अपवा नदी में प्रवास ना करें तो 2030 तक नहीं 2020 तक सुनश्चित करने के लिए करा गया था तो यह ऑप्शन गलत ह 2020 होना चाहिए इसकी अद्यक्षता प्रदानमंत्री करते हैं यह ठीक है इसने गंगा को भारत की राष्ट्री नदी गोशित किया है यह भी बिल्कुल सही हो जाएगा ठीक है पांच पर आते हैं वर्तमान में 17 विकास लच्च हैं इन 17 विकास लच्चों से संबंदित कुछ संकेतक भी इन संकेतकों की संख्या कितनी है i present there are 17 sustainable development goals there are also some indicators related to these sustainable development goals what is the number of these indicators 305 304 204 205 तो क्या इसका नंबर है तो इसके नंबर है यह 304 कितनी संख्या रखी गई है 304 संकेतक है 17 सत्तविकास लच्च हैं ठीक है निम्ले किर में से कौन सा सथत्विकास लच सही सुमेलित नहीं है ये बताना है, ठीक है, गौल 1, नो पोबल्टी, तो ये तो सही है, गौल 1, नो पोबल्टी आ जाये गभी, गौल 4 जो है, गुड हेल्ट एवं वेल्बिंग, गलत है ये, ये क्वालिटी एजुकेशन की बात करता है किसकी बात करता है क्वालिटी एजूकेशन की गोल फो ठीक है क्योंकि गूड हेल्थ और वेल्बिंग की बात करोगे तो यह गोल तीन में आता है ठीक है सट्रा गोल याद कर लेना इंपॉर्टेंट एक्जाम में जरूर आते हैं क्लीन वाटर सेनिटेशन गोल छे है और लच्छ पांट जो है जेंडर इक्वालिटी सा डील ता जेंडर इक्वालिटी ठीक है क्वेशन साथ देखता है एजंडा 21 को चार वर्गों में बाटा गया है इन में से कौन सा विकल्प इस एजंडे से सम्बंदित नहीं है एजंडा को विकास करने के लिए संसादनों का संरच्ण और प्रबंदन ये भी सही है खंड तीन प्रमुक समोह की भूमिका को सुद्रण बनाना है ये भी सही हो जाएगा खंड चार रोजगार के सादन गलत है ये खंड चार जो है एजंडा 21 से सम्बंदित नहीं है ठीक है खंड च तो ये सहुद्रं कितनी होती ऑफी यह बहीं है जेनों कितनी होती और मिलद रर Whenever गलत दोस्तों गए बता था रहते और सख्रुद्र सब्सक्राइब जुद्ब। करें consider the following statement related to troposphere and choose the wrong option ठीक है जो the troposphere is the lowest layer of atmosphere चीन सब की यह क्या है यह कुछ मिस्प्रिंट हो गया दोस्तों प्रोपोस्पेर जो होता है वो आयू मंदल का सबसे नीचे लेर होती है यह थोड़ी से मिस्प्रिंट होगी दोस्तों इसमें दा हाइट ऑफ तो अवगाईट इस अप्रोपोस्पेर आपने पढ़ा होगा अपने पढ़ा होगा फिर थ्टार फिर मीजो यह एक्जो जोश्पेर ऐसे यह थीग है सबसे लोएस लियर है पर इसकी डिस्टंस कम होती है यह जादा होती यूगि धूप होती इसलिए एक स्टेंड करती है और इसका टंबरेचर जो है दो डिग्री चल्शियस ने एक डिग्री चल्शियस गिरता है 165 डिग्री हाइड पर ठेन देख लेते हैं ग्लोबल इन्वाइमेंन्ट फैसिलिटी से संबंदिन निम्लेगित कतरों पर विचार करें, कौन सा कतर है, गलत है, consider the following statement to the global environment facility, choose the correct option, incorrect option, गलत करो, यहां incorrect कर लीजे, जी इएफ यानि Global Environment Facility की स्थाबने 1992 में हुई थी यह ठीक है इसका मुख्याले नियू यूर्क यानि स्वयुक्त राज अमेरिका में स्थित है इसका इन मुख्याले कहा है स्वयुक्त राज अमेरिका में स्थित है जी गलत है क्योंकि इसका मुख्याले वॉशिंग गटन डी कास कारिकरम विश्व बैंक द्रौरा संयोंगत राश्टर पर्रहण ओरोंदक rouसे प्रतिबंदिद किया जाता है यह ग्लोबल इन सिल्टीने मिल के साथ कार ता है जी एफ व्ट इन मैंनी ऑसफ म sect काम करता है ग्लोबल इनवाइमेंंट अग्यम के साथ काम करता है सारी याД करनी है नहीं कैसे UNDP, UNEP, World Bank, FAO यह सब निम्लिकित में से कौन सी रामजार साइट बिहार में अवस्तेत है रूद्र सागर लेक, काबर ताल चील, सोकार लेक या सोमोरोरी लेक तो यह कौन सी कहां पर मतलब बिहार में कौन सी यह बतानी है तो बिहार में तो आपको काबर ताल मिल जायेगी बिहार में त्रिक है बिहार में कौन सी यह सागर लेक यह त्रिपुरा में द्रिपुरा में और आपकी बिहार में प्रोटिन का पाचं माना ऽुच्छ के निम्लिकत में शुरू होता है दाइजेशन ऑ प्रोटिन इस स्टार्ट 인 विच ऑफ्दी फॉल्ких और ग बढ़ीया तो डाइजेशन जो हता है प्रोटेन के कहां प्र होता है मानोभी सरीर के प्लाइश के सब्से बड़ी ग्रंती एक रद ऑल ता माना शरीर की सबसे बड़ी अंताशरावी ग्रंती आवुटू ग्रंती है लार्जस इंडोक्राइन ग्लैंड इन हूमन बॉडी इस थायराइट ग्लैंड ठीक है यक्रत द्वारा पित का श्रावन किया जाता है बायल इस सेक्रीटेड बायल लीवर ये भी सही है तीनो स्टेटमेंट इसकी बिल्कुल सही हो जाएंगी कोई कलत नहीं पंद्रा देखते हैं इस पात के टंग्स्टन प्रकार में लोहे के साथ कौन से तो मिला जाते हैं मेंगनीज कारबन क्रोमियम कारबन क्या मिला जाता है टंग्स्टन के साथ कारबन टंग्स्टन टाइप की स्पील मनाने के लिए ग्लास बोतल खिलकी आदे में किस प्रकार के काँच का उप्योग किया जाता इ liability capacity is used in glasses bottles windows एक्सेटर काँच्ट Sure मूर्दू काँच फिलिंट काँच या पाई रक्स काँच किसका उप्योग करा जाता है दोस्तो इसके साथ तो इसके साथ हम लोग You यूज करते हैं म्रदू काच का इसका बडू काच यह सॉफ्ट ग्लास का 17 देख लेते हैं किस काच का अपवर्तनांग ज्यादा होता है विछ आप किसका अपवर्तनांट साईडर ग्लास का टृटिक्व सॉनलकर क्लणल क combos की सॉफहन से कम होगी किस में सब से कम होती है अलकॉहल की मात्रा साइडर में किसमें साइडर्मिक ठीक है एलकॉल की मातरा सबसे कम होगी निम्सकित में से किस प्रकार का कोईला कार्बन की मातरा के इंसाट तीसरे नंबर की गुड़वत्ता वाला कोईला है ठीक है एंध्रेसाइट लिगनाइट बिटूमिनस या पीट तो देखिए सबसे पहले अगर आ नाइक पीट याद रखेगा नेक्स देखनें बीस बैट बैट बैग रोग वहाग कीट से निम्लिकित में से कौन से विमारी होती है विच ऑफ फॉलोविंग डिसीजिस कॉल बैट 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 बिबोनिक प्लेक काला जाट टाइफस बुकार या चिकन गुनिया क्या जीला है और ये उसका लिंगानुपात नौनिगान पात नौह सो चब्विस है सीता मढई इसका नौह सो बारह है गलत использ का लिंग नौनुपात अटाट सो मिकेह Иशा दो तो यी जिला यह काफी इंपोर्टन्ट है बिहार जी के लिए इंपोर्टन्ट है यह आपको याद करना पड़ेगा बिहार का सिंसेस निम्लिकित मेंसे कौन सा विकल्ब साही सुमेलित नहीं है यह बताना रूआ है यह जीला है और यह है जीरो से च वर्ष की बच्छों का लिंगानों बात में पस्चमी चंपरन यहां कितना है nine- yogis रेशियो ऍलवि officethers थीख है फूर्वी चंपरन में कितना है 933 सेक्स रेशियो यह भी सही है शिहोर की बात करें यहां 931 गलत नोसो उन्तीस है यह शेक्स रेशियो और मदुबनी में शेक्स रेशियो 936 कितना है 936 प्रतिशत्ता की दृस्टी से बिहार का सबसे कम अनुसूचित जाती वाला जिला कौन से है विच इस दी लोबाइस district of बिहार in terms of percentage किशन गंज सिवहर पस्चमी चंपराण या पूर्वी चंपराण कौन सा है दोस्तों तो देखिए सबसे कम अनुसूचित जन जाती वाला जो जिला है बिहार का वह आपका किशन गंज है कौन सा है किशन गंज ठीक है चलिए नेक्स देख लेते हैं बिहार में क इतनी एक पॉंट टीन प्रतिशत पच्चेश देखते हैं दीवार अकबार से संबंदित निमनिलिखित कत्रों पर विचार करें तथा गलत विकल्ब का चैन करें चैन करें कंसीडर दा फॉलोंग स्टेट्मेंट रिलेटर टु दीवार नियूस पेपर और चूज दा रॉं जाएगा यह गलत है क्योंकि क्योंकि जितने भी सरकारी इसकूल है उनके जो नौई और नहुति जस्वी के छात्रों दौरा प्रिकाशित किया जाएगा ना की सिच्चक को द्वारा सिच्चक नहीं छात्रक नियर्धार्द किये जाएंगे भी सई और इसमें छात्राओं द्वारा लिखी कहानिया का वितायं भी होंगी यह बिल्कुल सफाई है करनटरकस सब्रहरिकी 26 देख लेते हैं अटल पेंशन योजना से संबंदिन निम्लिखित कतनों पर विचार करें असत्य कतन बताना है कौन सा असत्य है ठीक है इसकी सुरवात 2015 में होई थी अटल पेंशन योजना की इसमें धन जमा करने वालों को 60 साल के बाद 1000-3000 रुपय तक पर प्रावधान th Ой यूजञा है और पेंशन के निधार भी प्रीमियम देते हो उसी पर Q27 पर आ जाते हैं 2011 की जन्रकरना के उनसार भारत में भारत के किस केंद साशित प्रदेश में लिंगान उपाथ सरवाधिक दर्च किया गया है According to 2011 census which union territory of India has recorded highest sex ratio दिल्ली चंडीगर पुडूचरी दमंदीव बहुत important सवाल है तो सबसे जाधा sex ratio देखा गया है पुडूचरी में कहां पर देखा गया है पुडूचरी में 1036 च्टिगए 1037 याद रखें दमंदीव देखें अगर तो सबसे कम है दमंदीव में 618 सबसे कम sex ratio दमंदीव में 618 पुडूचरी में सबसे जाधा है कि 2011 की जंकरणा के इंसार बिहार में कितने वैध्याने के जंकरणा न न कर है व्हुनी स्टेट्री इन बिहार ऐस पर ट्वैंटी इलेवन सेंस देड़ेगे इन टो इसमें हैं कितने एकलिनें दिखते हैं बिहार में शराब बंदी किश्वर्ज लागी हुई है in which यह प्रोहिबिशन ओफ लिक्वर वस इंप्लिमेंटेड इन बियार दोहजार सोला से बैन होई है कब हुई है दोहजार सोला से ठीक है कि विष्णूपद मंदिर किस जिले में मोच दाइनी फालगू नदी के किनारे परस्तित है इन विच डिस्टिक विष्णूपद टेंपल सिचुएटेड औन दा बैंक्स ओफ रिवर मोच दाइनी फालगू पूणिया नदी बेगू मतलब पूणिया है बेगू सराय तो या कहां पे आपको यह मिलेगी यह आपका देखिए गया में कहां पर फालगू नदी के किनारे हैं गया में ठीक है कौन सा मंदे विष्णूपद मंदिर को यह चल्वायू वर्गी करण के अनुसार उत्तरी बिहार को किश श्रेणी में वर्ग रत किया जाएगा अककॉडियार लिक्लाईमेट उ हुटन क्लाइमेट थिखेशन और भी एर केन बी ग्लासिपाइब इंटो विश्क तुटिगरी अ w siwg तो इसको क्लासिफाइब कर जाएगा ा मिश्में 122 थे यह वहार राजिका कुल 6 तरफल त सच्पेशन 2011 में कितना था whatsoever is the total area and population density of Bihar in 2011 census तो इसका 94175 वर किलो मीटर 94164 या 94161 106 94175 वर किलो मीटर तो जो बिहार का कुल शेतरफल और जनसंक्या घनत्व है वो कितना था 94213 वर किलो मीटर या ग्यारा सो छे वर किलो मीटर आपका हो गया ठीक है यह था आपका ठीक है acum निम्रिकित में से कौन से विकल्प सही सुमेली तहरा विच ऑफ दी फॉल्लविंग उप्चनिस करक्डी मैच गया सर्यूं नदी के किनारे है छपरा फाल्गू नदी के किनारे मोकामा गंगा नदी और मुझफवर पूर गंगा नदी कौन साइस में से सही मैच कर रहा है तो मोकामा जो है यह बिल्कुल सही है गंगा नदी के किनारे मोकामा कहां गंगा नदी के किनारे क्योंकि गया जो है यह आपका फाल्गू नदी के किनारे च्छपरा सर्यू नदी के किनारे ठीक है और आपका मुझफर पुर्ड यह जी आर कुंड का छोटा प्रपाद निम्लिकित में से कहा hey hasthet हех लोकेटर इन दी है जी आर कुंड लोकेटर इन दा फॉलोइग बकसर, फुल्वारिया नदी पर कैमूर या नवादा तो यह कहा पर है यह है फुल्वारिया नदी पर 35 देखते हैं निम्लेकित में से पस्च्यमी कोशी नहर से लाबानवित होने वाला जिला नहीं है, which of the following is not district to be benefited from the western कोशी कैनाल, मदुबनी, पूर्णिया, दर्भंगा या बेगू सरा, तो कौन नहीं है इससे लाबानवित पूर्णिया नहीं है, कौन नहीं है पूर्णिया, मदुबनी, दर्भंगा, बेगू सरा, ये सब आते हैं, पस्च्यमी कोशी नहर से लाबानवित होने में, पूर्णिया नहीं आता है, बिहार के प्रमुख खरिजों में कोईले का प्राप्ती स्थल के है, among the major minerals of बिहार, mining site of coal is situated at, गया, मुंगेर, पूर्वी, चंपारण ये औरंगाबाद, तो इसमें कौन आता है दोस्तों, ये औरंगाबाद आता है, कौन सा आता है, प्रमुख खरिजों में, औरंगाबाद, सहतिस देखते हैं, सूचना है, हम संचार विवस्ता से संबंदिद, निमले की तत्रों पर विचार करें, तता असत्तिक अथन का चैन करना है, इसमें ठीक है, बिहार बंदू, बिहार का प्रतम हिंदी समाचार है, कौन बिहार बंदू, बिहार का प्रतम हिंदी समाचार, ठीक है, दा बिहार हेराल्ड, बिहार का प्रथम अंग्रेजी समाचार पत्र है, नुरूल अन्वर ये बिहार का प्रथम उर्दू दैनिक समाचार है, ये भी सही है, और जो बिहार हेराल्ड है, ये एक दैनिक समाचार है, ये गलत हो जाएगा, दा बिहार हेराल्ड एक दैनिक समाचार पत्र है, ये गलत हो तो दी गलत हो जाएगा इसका बिहार बंदू जो कि बिहार का प्रतम हिंदी समाचार पत्रता निम्लिखित में से किस वर्स इसका प्रकाशन पटना से शुरू करा गया था तो इसकी शुरुवात हुईती अठारसो चौत्तर में 1874 में ठीक है 39 देखते हैं भू गर्भी सरनचना के अधार पर बिहार में चार प्रकार की चट्टाने पाई जाती है निम्लिखित में सी कौन सी चट्टान इससे संबंदित नहीं है धरवार विंद्या तरसीरी या कटप तो इसकी कडपा चट्टान जो है यह से संबंदित नहीं है ठीक है कडपा रॉक यह आपको वहां मिल जाएगी पेनिंसुलर इंडिया में मतलब साउथ में मिलेगी कडपा चट्टान है 40 देखते हैं बिहार की फाल्गु नदी का उद्वम इस्तालनेम लिखित में से किस इ एक तालिस देखते हैं आवद के नवाब सुजाउद दौला तथा वारेन हैस्टिंग के मतलब कौन सी संदी हुई थी वर्ट वस्ट्रीटी बिट्रीटी बिट्रीटी और बनारस ठीक है कौन सी बनारस की संदी 1763 से 1773 इश्वी के बीच पंजाब में छोटे-छोटे सिक राज्यों की स्थापना होई यह राज मिशल कहलाते थे इनकी संख्या कितनी थी जैसे रंजीत से इंस्टूकर शक्या मिशल्स थे तो मिशल टोटल कितने थे 10,11,12,13 में तो टोटल 12 मिशल्स आते थे कितने 12 जैस समापन किस संदी से होता है फर्स्ट एंगलो मराथा वार जो होता है नहीं आंगल मैसूर जो कि 1700 सरसर से 1769 में होता है श्री रंग पत्नम की संदी मदरास की संदी मंगलोर की संदी या उपयुक्तू में से कोही नहीं तो इसका समापन होता है मदरास की संदी से किस से होता है मद्राज की संदीच ठीक है चो आलिज दिखते हैं सवाई जैसिंग द्वारा खगोली वेजशाला कहां स्थापिन नहीं की गई थी वेर वस दी एस्ट्रोनॉमिकल अप्जर इस्टाबिस एट बाय सवाई जैसिंग दिल्ली उज्जैन भोपाल जैपूर तो भोपाल में नही ठीक है निम्रिकित में से कौन से राज व्यपगत के सिद्दान के तहित अधिकरत नहीं किया गया था जो डॉक्ट्राइन ओफ लैप्स पॉलिसी आई थी लॉट डलहुजी की नाकपूर संबलपूर जैदपूर या तंजौर तो दीके तंजौर को नहीं करा गया था ठीक ह यह सब को कैप्चर करा गया है पादशा नामा किस मुगल साशक के बारे में है पादशा नामा बाबर औरंग जेब अकपर या शा जहां तो पादशा नामा जो है यह शा जहां के बारे में किसके शा जहां के बारे में ठीक है निम्रिकित में से किस इस्तान का भ्रमण कॉंग्रेस की स्थापना के समय निम्लिकित में से किसने मुस्लिमों को कॉंग्रेस से दूर रहने के लिए प्रेरित किया था बदरुदिन तयब जी सेद अहमद खान या अरम सयान या अब्दुलकफार गान तो सेद अहमद खान बहुत अगेंस में थे इसके मुस्लिमों से का में प्रशास्ट में बहुरक है बाहरत मैं सुख्रहवादी सिलस्ला की सुरवात किसके दारा कि गई बाहुत्दी यह निजामदी आौलिय तो यह करी गही यह बहुतैंदी जकारिया के दिवारा बहुती जकारिया ठीक है तो यह थे आज के 50 कोशन मिलते हैं दोस्तों कल नेक्स लेक्चर में फिर से आपको मोस्ट इंपोर्टन कोशन की सीरीज लाके कराऊंगा नमस्कार